पाठ अब कहाँ दूसरे के दुख से दुखी होने वाले का यहाँ पर हम सार पढ़ेंगे, जिससे कि आपको बहुत ही कम समय में पाठ का ओवरऑल एक आइडिया मिल जाए कि इस पाठ के अंतर्गत किस विषय की चर्चा की गई है। चैनल पर ऑलरेडी आपको इस चैप्टर की लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन दी गई है, जिससे कि आप पढ़कर उसे पाठ को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। यहाँ हम पाठ की समरी को पढ़ते हैं, उसके सारांश को पढ़ते हैं, जिससे कि हमें विषय जो है कम समय में अच्छी तरीके से समझ में आ सके। सबका रखवाला सुलेमान ईसा से 125 वर्ष पूर्व एक बादशाह हुए थे। यहाँ पर बताया जा रहा है एक बादशाह की चर्चा हो रही है। इन्हें बाइबल में सोलोमन और कुरान में सुलेमान कहा गया है। वे मनुष्यों के ही नहीं बल्कि पशु पक्षियों के भी राजा थे। वे जीव जंतुओं की भी भाषा समझते थे। एक बार वे अपनी सेना के साथ जा रहे थे और कुछ चींटियों ने घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनी तो उन्होंने डर कर एक दूसरे से कहा कि बिलों में चलो, फौज आ रही है। और इस तरीके से यहाँ पर चर्चा होती है एक बादशाह की, जिसको बाइबल में सोलोमन और कुरान में सुलेमान कहा जाता है, और वो मनुष्यों की ही नहीं बल्कि पशु पक्षियों के भी राजा हुआ करते थे और जीव जंतुओं की भाषा भी वो समझ लिया करते थे। और इसी तरीके का एक बार का वाकया बताया जाता है कि एक बार वे अपनी सेना के साथ जा रहे थे तो कुछ चींटियों ने उन घोड़ों की टाप सुन ली जिन घोड़ों के साथ जो है उनका काफिला चल रहा था। चींटियों ने उन घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनी तो उन्हें उन्होंने डर कर एक दूसरे से कहा कि बिलों में चलते हैं क्योंकि फौज आ रही है। तो सुलेमान ने उनकी बात सुन ली, क्योंकि शुरू में ही बताया गया कि सुलेमान जो है वो पशु पक, पशु पक्षियों के राजा थे और वो जीव जंतुओं की भाषा को समझते थे। चींटियों की ऐसी बात पर उन्होंने उनकी बातों को सुनकर उनकी बात सुन ली और थोड़ी दूर रुक कर बोले कि घबराओ नहीं, सुलेमान को खुदा ने सबका रखवाला बनाया है। और इस तरीके से चींटियों की बात जब वो सुन लेते हैं कि वो डर के मारे घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनकर डर के मारे अपने बिलों में जा रही हैं, तो सुलेमान ने कहा कि तुम घबराओ नहीं, सुलेमान को खुदा ने सबका रखवाला बनाया है, यानी रक्षा करने के लिए ही बनाया है। मैं किसी के लिए मुसीबत नहीं, मोहब्बत हूँ। मैं किसी के लिए भी मुसीबत का सबब नहीं बल्कि मोहब्बत हूँ। चींटियों ने इस तरीके से सुलेमान के लिए ईश्वर से दुआ की। शेख अयाज के परोपकारी पिता। शेख अयाज के पिता बहुत परोपकारी थे। एक बार वो कुएं पर स्नान करने गए। इस तरीके से अब यहाँ पर शेख अयाज की बात हो रही है कि शेख अयाज के जो पिता थे वो बहुत ज़्यादा परोपकारी थी। परोपकारी का मतलब जो है पर उपकार, यानी जो दूसरों पर उपकार करे, उसकी मदद करे, तो वो बहुत परोपकारी थे। एक बार वे कुएं पर स्नान करने गए, वहां से एक च्योटा उनके ऊपर चढ़कर उनके साथ घर आ गया। अब ये तो एक बहुत ही नॉर्मल सा वाकया है कि चींटियां और जो चींटों चींटियों का आप देखोगे कि एक बड़े रूप में दिखते हैं जिनको च्योटा कहा जाता है, वो कभी भी शरीर पे बड़ी आसानी से चढ़ जाते हैं। और इस तरीके से कुएँ वगैरह पे तो ये चीज़ें बहुत ही नॉर्मल सी हैं। कुएँ पर स्नान करने की वजह से वो च्योटा जो है उनके शरीर पर चढ़कर घर आ जाता है। शेख अयाज के पिता जब खाना खाने बैठे तो उन्होंने अपनी बाह पर रेंगते उस च्योटे को देखा और उन्होंने सोचा कि ये बेचारा अपने घर से बेघर हो गया है। वे खाना छोड़कर खड़े हो गए और उस च्योटे को उसके घर तक वापस छोड़कर आए। अब पैगंबर नूह की करुणा यहाँ पर बताई जा रही है कि बाइबल और दूसरे ग्रंथों में नूह नाम के एक पैगंबर का वर्णन आता है। उनका वास्तविक नाम लश्कर था। एक बार उन्होंने घायल कुत्ते को दुत्कारते हुए कहा, दूर हो जा गंदे कुत्ते। कुत्ते ने यह दुत्कार सुनकर जवाब दिया, ना मैं अपनी मर्जी से कुत्ता हूँ और ना तुम अपनी पसंद से इंसान हो। बनाने वाला सबका वही एक ईश्वर है। उसकी बात सुनकर नूह का मन जो है वो करुणा से भर जाता है, दुख से भर जाता है और इमोशनल हो जाता है और वह इस बात के पश्चाताप में जीवन भर रोते रहे। तो इस तरीके से एक वाक्य यहाँ पर पैगंबर नूह की करुणा का बताया जा रहा है कि किस तरीके से कुत्ते से जो उनको एक वाक्य समझ में आ जाता है जिससे वो जीवन भर उस चीज़ का पश्चाताप करते हैं। दुनिया का बदलता रूप। अब ये सारे एग्जाम्पल्स हमें दिए गए हैं कि किस तरीके से एक छोटे से जीव जंतु के लिए भी करुणा दिल में आती है, आप इमोशनल होते हैं, उनके दर्द को भी समझते हैं, जिसकी वजह से पाठ का नाम पड़ा है कि अब कहाँ dusro Ke Dukh se Dukhi hone wale। दूसरों का दुख, आप इंसानी दुख तो दूर की बात, जीव जंतुओं के तो दुख को आप दूर की बात है समझेंगे, आप इंसान इंसान के दुख को नहीं समझ रहा है। और यहाँ पर हमें ये तीन एग्जाम्पल्स दिए गए हैं कि किस तरीके से एक चींटी की आ, की बातों को समझकर उसके लिए घोड़ों की टाप सुनकर जब चींटियाँ डर जाती तो उनके लिए रुका जाता है, जिससे कि वो डरे ना। च्योटों को उसके आ, अपना खाना छोड़कर च्योटे को उसके घर तक पहुंचाना, उस क्योंकि वो वहाँ से बिछड़ जाता है। और यहाँ पर कुत्ते की बात सुनकर जिससे कि जो कि करुणा का भाव मन में आ जाता है। तो ये सब बातें जो है हमें बताती हैं कि अब पहले की तरह लोग जो है अब नहीं एग्जिस्ट करते हैं जो दूसरों के दुख से दुखी हों। दुनिया का जो बदलता हुआ रूप है, ये दुनिया कैसी भी बनी हो, इसमें रहने वाले सभी जीवों का इस धरती पर बराबर का हक है। लेकिन इंसान ने अपनी बुद्धि से इसे बांट दिया है। इंसान को ऐसा लगता है कि उसके पास सोचने समझने की क्षमता है, वो बोल सकता है और बड़े-बड़े क्रियाकलाप कर सकता है। इसके चलते इंसान का आधिपत्य हो जाता है इस धरती पर। लेकिन जितने भी जीव प्राणी बनाए हैं ईश्वर ने, उन सभी का इस धरती पर बराबर का हक है। पहले सब बड़े-बड़े घरों में मिलजुल कर रहते थे, लेकिन आज डिब्बे जैसे घरों में रहते हैं। जंगलों को काट कर नई-नई बस्तियाँ बसाई जा रही हैं, समुद्र को पीछे सरकाया जा रहा है, पशु पक्षियों से उनका ठिकाना छीन लिया गया है, वे बेघर होकर इधर-उधर भटक रहे हैं। जंगल जैसे जैसे कट रहे हैं, जीव जंतुओं का घर उनसे छीन रहा है। पक्षियों का तो कोई बसेरा ही नहीं रह गया है शहरों में। और प्रकृति के साथ तो जो खिलवाड़ हो रहा है, आए दिन हम अपने प्रेजेंट में भी बहुत कुछ देख रहे हैं। तो ये दुनिया का बदलता रूप है जो पाठ के अंतर्गत हमें उसके बारे में भी बताया गया है।
प्रकृति से छेड़छाड़ का जो परिणाम है उसके रिजल्ट्स तो हम आज के दौर में देख ही रहे हैं। पाठ में भी बताया गया कि प्रकृति से छेड़छाड़ का जो परिणाम है वो विनाश लीला के रूप में सामने आ रहा है। विनाश लीला जो सब कुछ बर्बाद कर दे। प्रकृति के साथ जब भी छेड़छाड़ होती है, प्रकृति अपने आप को एडजस्ट करने के लिए बहुत कुछ ऐसा करती है जो कि नुकसानदेह हो सकता है। मौसम चक्र में परिवर्तन आ ही रहा है। सर्दी, गर्मी और वर्षा जो है असमय और असंतुलित हो गए, जो अपना बैलेंस बिगड़, उनका बैलेंस बिगड़ गया है। बाढ़, भूकंप, सूखा, तूफान आदि प्राकृतिक प्रकोप बढ़ गए हैं। नए नए असाध्य रोग उत्पन्न हो रहे हैं। असाध्य यानी जिनका इलाज ना हो सके। अभी हम रिसेंटली ही जो है कोरोना से किस तरीके से बड़ी ही बामुश्किल जो है संसार जो है उभरा है उससे। मनुष्य के अत्याचार से प्रकृति की सहन शक्ति समाप्त हो रही है और वह अपना रौद्र रूप यानी डरावना रूप दिखाने लगी है, जिससे सिर्फ धरती पर रहने वाले जितने भी जीव जंतु प्राणी हैं सभी को सिर्फ नुकसान होंगे। अगर प्रकृति से छेड़छाड़ की जाएगी तो उसके रिजल्ट्स जो है हमें ऐसे ही मिलेंगे। लेखक की माँ की सीख। अब लेखक की माँ के द्वारा जो सीख मिली है उसके बारे में भी लेखक ने पाठ में चर्चा की है। लेखक की माँ बहुत ही करुणामयी स्त्री थी। करुणामयी जो दूसरों के दुख से भी दुखी हो जाए। उन्होंने लेखक को सिखाया था कि सूरज ढलने पर पेड़ों से पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए, इससे पेड़ रोते हैं। दिया बत्ती के समय फूलों को मत तोड़ो। यानी कि आ, हमारे भी घरों में ऐसी बातें की जाती हैं कि शाम के वक्त से ही जो है पेड़ों से ना तो कोई पत्तियाँ, ना कोई फूल, ना कोई फल, ना ही सब्जियाँ, कुछ भी नहीं तोड़नी चाहिए, क्योंकि उसके बाद से जो है वो लेखक की माँ के अनुसार तो रोते हैं, लेकिन पेड़ भी जो है वो सांस लेते हैं, जीते हैं, जीवित रहते हैं। तो इस वजह से जो है प्रकृति के साथ हमें छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, वे बद्दुआ देते हैं। दरिया पर जाओ तो उसे सलाम करो, वह खुश होता है। कबूतरों को मत सताया करो, वह हज़रत मोहम्मद साहब को अजीज़ होते हैं यानी प्यारे होते हैं। मुर्गे को परेशान ना किया करो। और इस तरीके से यहाँ पर जो लेखक की माँ है वो जीव जंतुओं से लेकर पेड़ पौधों तक सभी को, दरिया के पास जाओ तो उसे सलाम करो। तो किस तरीके से वो प्रकृति को, प्रकृति जो है हमारे लिए कितनी बड़ी चीज़ होनी चाहिए, उसके लिए भी हमें सोचना चाहिए। ये सब चीज़ें, ये सब चीज़ों की सीख भी लेखक की माँ यहाँ पर देती हुई नजर आती है। ग्वालियर के मकान की घटना। अब लेखक जो है पाठ में हमें ग्वालियर के मकान की घटना के विषय में भी बताते हैं कि ग्वालियर में लेखक का मकान था, उसके रोशनदान में कबूतर का एक जोड़ा रहता था। घोंसले में उसके दो अंडे थे। एक अंडा बिल्ली ने तोड़ दिया और लेखक की माँ ने दूसरे अंडे को बचाने के लिए उसे दूसरी जगह रखने की कोशिश की। इस कोशिश में वह अंडा भी फूट गया। माँ यह देखकर बहुत दुखी हुई। उसने ये इस गुनाह को खुदा से माफ़ कराने के लिए पूरे दिन रोज़ा रखा और कई बार नमाजें भी पढ़ी। और इस तरीके से यहाँ पर वो वाकया जो ग्वालियर के मकान में हुई कि कबूतर के जो अंडे हैं उसके साथ एक तो बिल्ली ने ही नुकसान पहुँचा दिया, दूसरा माँ उसे संभालने के चक्कर में ही जो है उसके साथ नुकसान हो जाता है।
जिसके पश्चाताप में और दुख में माँ ने पूरा दिन का रोज़ा रखा और बार बार कई बारें बार जो है नमाजें भी पढ़ी। बम्बई के मकान की घटना की चर्चा भी की जाती है, जहाँ बताते हैं कि आज लेखक बम्बई में रहता है। उसके फ्लैट में दो कबूतर भी रहते हैं। उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, उन्हें खिलाने पिलाने के लिए वे बार बार बाहर आते जाते हैं। इससे उन्हें परेशानी होती है। इस परेशानी से बचने के लिए लेखक की पत्नी ने खिड़की में जाली लगवाई है। इस प्रकार कबूतरों से उनका वह ठिकाना छीन लिया गया है। लेखक कहता है कि अब कहाँ dusro ke Dukh se Dukhi होने वाले लोग एग्जिस्ट करते हैं। तो यही है जो पाठ का शीर्षक बन जाता है कि अब प्रेजेंट में हम नहीं देखते हैं लोगों का कि लोगों को कि इंसान इंसान के दुख को देखकर ही दुखी हो। तो जीव जंतुओं के लिए तो बहुत दूर की बात है, लोग तो उन्हें इंसान अपनी बुद्धि के आगे तो उनको बिल्कुल नहीं आंकता, लेकिन ईश्वर ने अगर जिसको भी साँसें दी हैं और जीवन दिया है इस धरती पर, उसका सबका बराबर का हक है। I hope कि यहाँ पे चैप्टर से रिलेटेड आपको जो एक आपने समरी दी है वो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होगी, आपको हेल्प करेगी, आपके रिवीजन के लिए बहुत हेल्पफुल है ये। तो अगर आपको हेल्प कर रही है तो आप इसे ज़रूर शेयर भी करें, अपने दोस्तों के साथ साझा करें, जिससे कि वो भी इसके फ़ायदे उठा सकें और अपने एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म करके अच्छा स्कोर कर सकें। तो इसी के साथ चैनल के साथ बने रहें, जिससे कि आपको टाइमली जो आपके ज़रूरत की वीडियोज़ हैं चैप्टर से रिलेटेड वो आपको टाइमली मिलती रहें। Thank you.